सो यार आ चुके हैं और एक ब्रांड न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। सो इस वीडियो को जरूर से एंड तक देखना, क्योंकि ये वीडियो जो है सोल्यूशन वीडियो होने वाला है उन लोगों के लिए जो कि itheme के वर्जन से परेशान हो चुके हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों के मुझे जो है कमेंट आ रहे थे कि जो फॉन्टच 10 का लेटेस्ट अपडेट है उसके कारण जो है हमारा itheme latest version में कन्वर्ट हो चुका है और उसे ओल्ड वर्जन में कन्वर्ट करने जाओ तो भी ओल्ड वर्जन में कन्वर्ट नहीं हो रहा है, तो और जो कोई भी थर्ड पार्टी थीम फाइल हम अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। तो यार ये सोल्यूशन वीडियो आप सभी के लिए ही है, इसलिए इस वीडियो को जरूर से एंड तक देखना। और ये भी वीडियो उन लोगों के लिए होने वाला है जो ट्राई करना चाहते हैं वर्जन 6.70 जो कि itheme का लेटेस्ट करंट वर्जन है उसके अंदर थीम फाइल अप्लाई करना। तो वीडियो को एंड तक से देखना और यार चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करो ताकि इन फ्यूचर में मिलने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन आप सभी को अपलोड होते ही मिल जाए। तो खैर करते वीडियो को स्टार्ट, तो चलिए शुरू करते। तो यार देखो भाई, सबसे पहले तो मैं आप सभी को अपने itheme का वर्जन करेंट वर्जन दिखा देता हूँ ताकि आप सभी को भी जो है प्रूफ मिल जाए, वरना आप सभी को लगेगा कि ये फेक बातें कर रहा है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मेरा जो itheme का वर्जन है करंट वर्जन 6.70, ये जो लेटेस्ट वर्जन है उसके अंदर जो है मैंने अपने itheme को सबसे पहले तो इंस्टॉल कर लिया है, यानी कि कन्वर्ट कर लिया है, अपडेट कर लिया है। फिर जो है मैं आप सभी को दिखा दूंगा कैसे जो है आप सभी को जो है थीम फाइल को अप्लाई वगैरह करना है। तो इसके लिए आप सभी को जो है इस वीडियो को एंड तक से देखना है और इसमें दिखाए गए सारे स्टेप को अगर आप फॉलो करेंगे तो ही जो है जाके आप जो है वर्जन 6.7 में जो है किसी भी थीम फाइल को अप्लाई कर पाओगे, वरना नहीं। तो इसके लिए जो है आप सभी को कुछ नहीं करना पड़ेगा। नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में एक एप्लीकेशन की लिंक मिल जाएंगी जिसका नाम है MT manager. उसको जो है सिंपली आप सभी को डाउनलोड कर लेना है। इस वाले एप्लीकेशन को ओपन करते ही इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का आप सभी को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है आप सब देख पा रहे होंगे कि लेफ्ट साइड और राइट साइड में आप सभी को अलग अलग ऐप्स जो है मिल जाएंगे। बेसिकली ये सेम ही ऐप्स है, मतलब एक तरफ आप सभी को अलग स्टोरेज का और एक तरफ आप सभी को अलग स्टोरेज का मतलब जो है ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप सभी को कुछ नहीं करना पड़ेगा, सिंपली जो आप सभी के राइट साइड में सबसे ऊपर में थ्री डॉट्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे जो है आप सभी को एक ऑप्शन मिल गया जिसका नाम है हिडन फाइल वाला, तो उस वाले ऑप्शन को इनेबल कर लेना है। फिर जो है आप सभी के सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। इससे क्या होगा, हमारे जो DWD folders होते हैं ना वो इनेबल हो जाएंगे और आपके सामने यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप सभी को कुछ नहीं करना पड़ेगा। आपने जो है लेफ्ट साइड में जो है आप सभी को सबसे पहले तो DWD folder को सर्च करना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मेरे जो है लेफ्ट साइड में DWD folder यहाँ पे आ चुका है। तो इस वाले फोल्डर को सिंपली मैं ओपन कर लेता हूँ। इसके अंदर जो है हमें अपने टी फोल्डर को ओपन कर लेना है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे सबसे पहले तो अपने टी फोल्डर को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। जैसे कि आपको पता होगा कि किस तरीके से थीम फाइल को ओपन वगैरह करते हैं, यानी कि अप्लाई वगैरह करते हैं। जैसे कि हम जो एक्स फाइल एक्सप्लोरर में जिस तरीके से करते हैं उसी तरीके से आप सभी को यहाँ पे करना है। पर आप सभी को यहाँ पे ध्यान में रखना है कि राइट साइड लेफ्ट साइड में जो आप सभी को ऐप्स मिलते हैं उसके अंदर जो है DWD folder को ओपन कर लेना है। फिर जो है कई सारे ऐप्स जब तक नहीं आते आपके सामने तब तक आपको इन पे क्लिक करना है। फिर जो है टी फोल्डर को सिलेक्ट करके उसे ओपन कर लेना है और जो है यहाँ पे हमारा काम हो जाता है। और जो हमारे लेफ्ट साइड राइट साइड की बात करते हो, राइट साइड में भी आप सभी को बहुत सारे ऐप्स दिखेंगे। तो जो THEME फाइल आप अप्लाई करना चाहते हो उस THEME फाइल को सबसे पहले तो ओपन कर लेना है। तो सिंपली जो है मेरे डाउनलोड फोल्डर में कई सारे themes है जो कि मैंने हाल ही कल ही एक THEME फाइल अपलोड की थी जो कि डार्क ग्रेडियंट्स नाम की। मैं वो आप सभी को 6.70 अपडेट में जो है मतलब THEME फाइल में कन्वर्ट करके दिखा देता हूँ, यानी कि 6.7 जो कि itheme का वर्जन है उसके अंदर जो है अप्लाई करके आप सभी को दिखा देता हूँ। तो सिंपली जो है मैं यहाँ पे अपने डाउनलोड फोल्डर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे देख लेता हूँ, तो यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर मुझे मिल चुका है। तो यहाँ पे जो है मैं कोई भी जो आप THEME फाइल अप्लाई करना चाहते हो उसको जो है सिंपली आप सभी को प्रेस करके रखना है। जैसे कि मैं यहाँ पे कोई भी एक THEME फाइल को यहाँ पे प्रेस करके रखता हूँ, तो जैसे प्रेस करके रखेंगे इस तरीके की शीट आपके सामने ओपन हो जाएंगी। तो यहाँ पे जो है आप सभी को दो ऑप्शंस मिल जाएंगे, एक तो कॉपी का या तो कट का। तो आप जिस पे भी क्लिक करना चाहते हो उसके ऊपर क्लिक कर सकते हो। तो मैं बेसिकली कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ, फिर ओके पे क्लिक कर लेता हूँ। इससे क्या होगा, हमारी जो THEME फाइल है सक्सेसफुली जो है हमारे टी फोल्डर में जो है पेस्ट हो जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे लेफ्ट साइड में देख पा रहे होंगे कि मेरी जो THEME फाइल है यहाँ पे सक्सेसफुली टी फोल्डर में आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप सभी को कुछ नहीं करना पड़ेगा। आप हमारे जो लेफ्ट साइड में जो है यानी कि हमारे जो itz file है उसके ऊपर आप सभी को एक बार प्रेस करके रखना है। जैसे आप प्रेस करके रखेंगे तो आप सभी को जो है यहाँ पे ओपन विथ का एक बॉटम में ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैं आप सभी को यहाँ पे मार्क करके दिखाया हूँ, उसके ऊपर सिंपली क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आप सभी को बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस दिखेंगे। तो इसके अंदर का जो है आप सभी को एक जिप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप सभी को जिप व्यूअर का एक ऑप्शन मिल जाएगा, उसके ऊपर सिंपली क्लिक कर लेना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये जो हमारी itz file जो है ना वो जिप फाइल में कन्वर्ट हो जाएंगे और आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो आप सभी को थोड़ा सा स्लाइड डाउन कर लेना है। जैसे आप पूरे तरीके से स्लाइड डाउन करेंगे इस THEME फाइल में आप सभी को एक VIVO का फोल्डर मिल जाएगा। सिंपली उस वाले फोल्डर पे आप सभी को प्रेस करके रखना है। जैसे आप प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पे आप सभी को एक रेनेम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसके ऊपर सिंपली क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप सभी को जो है कुछ नहीं करना पड़ेगा। हमारा जो नाम है VIVO उसके आगे जो आप सभी को एक लगा लेना है, यानी कि VIVO 1 आप सभी को नाम लिखना है, फिर ओके पे क्लिक कर लेना है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि हमारा जो फोल्डर है VIVO, पहले जो है उसका नाम VIVO था पर हमने चेंज करके VIVO 1 रख दिया है। फिर जो है कुछ भी आप सभी को नहीं करना, जैसे आप रेनेम पे क्लिक करेंगे तो सक्सेसफुली जो है बैक चले आना है। तो यहाँ पे जो आप सभी को एक नया फोल्डर क्रिएट होता हुआ दिख जाएगा जिसका नाम है डार्क ग्रेडियंट it's back नाम की, जो कि आप सभी को यहाँ पे कुछ इस टाइप की जो है लुक के साथ देखने को मिल जाएंगी। तो ये जो है हमारे THEME फाइल, मतलब ये सारी चीज़ें करने के बाद जो है आपको अपनी THEME फाइल आपने जो है itheme में देखने को मिल जाएंगी। तो मैं आप सभी को सिंपली यहाँ पे दिखा देता हूँ। बेसिकली मैं अपने itheme को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। जैसे ओपन करूँगा फिर जो है लोकल में चला जाऊँगा तो यहाँ पे आप देख सकेंगे कि लोकल में मेरे पास जो है पहले तो जो है सिर्फ 5 THEME फाइल थे, पर इस ट्रिक को करने के बाद जो है मेरे THEME जो है 6 हो चुके हैं। और यहाँ से आप जो है THEME फाइल को अप्लाई वगैरह कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करूँगा तो जो है मेरे THEME फाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएंगी। मतलब पूरे तरीके से आप सभी को वर्जन 6.7 जो कि लेटेस्ट वर्जन है उसके अंदर जो है ईजिली तरीके से इस ट्रिक को यूज़ करके जो है आप किसी भी THEME फाइल को जो है अप्लाई कर सकते हो। सिर्फ इस THEME फाइल में मतलब जो इस ट्रिक में एक चीज़ आप सभी को देखने को मिलेगी कि जो हम बैकग्राउंड में वॉलपेपर्स वगैरह रखते हैं ना, जैसे कि डायलर की बात करें तो डायलर के बैकग्राउंड में जिस तरीके के हम वॉलपेपर्स लगते हैं ना, वो आप सभी को यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे। पर इसका भी एक सोल्यूशन मैं आप सभी को बता देता हूँ। सिंपली जो है हम उसी वाले एप्लीकेशन पे चले जाते हैं। जैसे आप उसी वाले एप्लीकेशन पे चले जाएंगे, एक बात आप सभी को ध्यान में रखना है कि आपने जो itheme को बैकग्राउंड से नहीं हटाना है। आप सभी को अगर आप हटा देंगे तो सारी चीज़ें यहाँ पे बैक हो जाएंगी। तो बैकग्राउंड में आप सभी को आपने itheme को रखना है। फिर जो है हम हमारे उसी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप सभी के सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पे कुछ नहीं करना पड़ेगा। हमारा जो मतलब डायरेक्ट गाइडेंस नाम की एड्स फाइल थी, जो कि मतलब जो THEME फाइल आप अप्लाई करना चाहते हैं उस THEME फाइल पे फिर से एक बार आप सभी को प्रेस करके रखना है। पर आप सभी को एक बात यहाँ पे ध्यान में रखनी है कि जो हमारी itz file है उसके ऊपर आप सभी को प्रेस करके रखना है। फिर जो है फिर से एक बार आप सभी को ओपन विथ पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे जो है आप सभी को जिप व्यूअर पे क्लिक कर लेना है। तो जो कि हमने जो थोड़ी सी यहाँ पे छेड़खानी की थी VIVO के मतलब जो फोल्डर था उसके साथ, जैसे कि हमने जो है इसका नाम चेंज करके VIVO 1 रख दिया था, तो फिर से आप सभी को उसी THEME फाइल पे प्रेस करके रखना है। इस बार जो आप सभी को रीनेम का एक ऑप्शन मिल जाएगा और जो हमने नया नाम बनाया था VIVO 1 का, उसे जो है कट करके सिर्फ VIVO रखना है आप सभी को। फिर ओके पे क्लिक कर लेना है। तो इससे जो है हमारे सक्सेसफुली THEME फाइल हो जाएंगे। और जैसे मैं आपने itheme को यहाँ पे ओपन करूँगा तो हमें जो है फिर से एक बार उसी THEME फाइल को जो है सेट कर लेना है। जैसे मैं आपने THEME फाइल को यहाँ पे सेट करूँगा तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और हमारी जो THEME फाइल है अप्लाई हो जाएंगी। और जो मैंने जैसे कि आप सभी से कहा था कि बैकग्राउंड में जो वॉलपेपर्स होता है वो नहीं दिखेगा, पर जो है फिर जो है आप इस ट्रिक को अगर करेंगे तो मतलब जो है हमारे बैकग्राउंड में भी वॉलपेपर आप सभी को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो है हमने लेटेस्ट वर्जन जो VIVO का था यानी कि वर्जन 6.7 जो कि लेटेस्ट वर्जन में हमने जो है एक थर्ड पार्टी THEME फाइल को अप्लाई किया है। तो इस ट्रिक को इस्तेमाल करके जो है आप किसी भी थर्ड पार्टी THEME फाइल को यूज़ कर सकते हो। और ज़रूर से कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी और ज़रूर से इस वीडियो को ट्राई करना। और जो है आपने लेटेस्ट वर्जन में किसी भी थर्ड पार्टी THEME फाइल को यूज़ करना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करो ताकि इन फ्यूचर में भी मिलने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को अपलोड होते ही मिल जाए। तो खैर बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में और किसी टॉपिक के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए सी यू.